Hello friends, welcome to my channel. आज हम केले के गुलगुले बनाएंगे। ये बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्ट लगता है। अगर कोई गेस्ट अचानक घर में आ जाते हैं तो आप इसको बहुत जल्दी बना सकते हैं। बच्चे लोग को भी ये खाने में बहुत पसंद लगेगा और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे केले के गुलगुले। अभी हम एक मिक्सचर जार लेंगे और इसमें डाल देंगे दो केला। केला को छोटा-छोटा टुकड़ा करके काट देंगे, जैसे ये अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। केला का जो छोटा-छोटा टुकड़ा इसमें नहीं रहना चाहिए, इसको अच्छे से ब्लेंड करना होगा, इसीलिए हम इसको ऐसे छोटा-छोटा करके काट दिए हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे थ्री फोर्थ कप दूध। थोड़ा सा दूध इसमें से बचा के रखेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो बाद में डालेंगे। इस, इतना दूध हम रख लेंगे, बाद में इसको डाल देंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे four and half tablespoon चीनी। मीठा आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून इलायची पाउडर और सारे चीज़ को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अभी हम इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें डाल देंगे थ्री फोर्थ कप मैदा, हाफ कप गेहूं का आटा। चाहे तो आप इसको सिर्फ आटा में भी बना सकते हैं, मगर मैदा डालने से इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा लगेगा। अभी हम इसको डाल देंगे हाफ कप आटा, वन टीस्पून सौंफ, नमक स्वाद के हिसाब से हम यहाँ पे हाफ टी स्पून लिए हैं, one by four teaspoon baking soda. अभी सारे चीज़ को अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे। अभी जो थोड़ा सा दूध रखे थे इसको भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अभी ये तैयार हो गया। अभी चलिए इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे। देखिए जो बटर हम तैयार किए थे ऐसे ही रहेगा गोल। हम आपको दिखाएंगे, देखिए इतना ही ठीक रहेगा। अभी तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें थोड़ा सा परसन डाल के देखेंगे। अगर ये ऊपर तैरने लगेगा तो आपको पता चल जाएगा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे और सारे जो गुलगुले को फ्राई कर लेंगे। अभी हम गुलगुले को फ्राई कर लेंगे। जब आप इसको फ्राई करेंगे गैस का फ्लेम को मीडियम रखिए। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम में करेंगे ये तुरंत जल जाएगा। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब आप इसको फ्राई करेंगे तो गैस का फ्लेम को मीडियम कर लीजिए। अभी बीच-बीच में थोड़ा पलटाएंगे इसको। देखिए जो पहले डाले थे ये अच्छे से हो गया है। अभी दूसरा जो डाले थे इसको भी पलटाएंगे। चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। जो पहले डाले थे इसको निकाल देंगे। ये अच्छे से हो गया है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। नीचे टिश्यू पेपर रखे हैं, जो सारा जो ऑयल है ये सोक हो जाएगा। देखिए ये भी अच्छे से हो गया है। इसको निकाल देंगे और सारे गुलगुले को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। चाहे तो आप हाथ में भी बना सकते हैं। देखिए अभी हम इसको निकाल देंगे। देखिए गुलगुले रेडी हो गए। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching. देखिए अंदर की तरफ से भी कितना अच्छे से हुआ है।